नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। नीट एग्जाम में धांधली को लेकर देश भर में तो खलबली मची ही हुई थी, अब बिहार में भी इसे लेकर के खलबली मच गई है। बता दें कि अब बिहार में और देश भर में लोकसभा चुनाव समाप्त हो चुका है और इसी के साथ आदर्श आचार संहिता भी जो है वो खत्म हो गया है। तो अब प्रदर्शन करने की बारी बिहार में भी शुरू हो गई है। जैसे ही लोकसभा चुनाव का प्रक्रिया जो है वो समाप्त होता है, जैसे ही आदर्श आचार संहिता हटता है, वैसे ही जो छात्र छात्राएं हैं यानी जो अभ्यर्थी हैं नीट एग्जाम वाले, वो patna की सड़कों पर उतर जाते हैं, नीतीश कुमार और बीजेपी के खिलाफ नारेबाजी करने लगते हैं। और अब इसमें पॉलिटिकल पार्टीज यानी विपक्षी दल भी कूदना शुरू कर दिया। अगर बिहार की बात करें तो बिहार में कांग्रेस ने कहा है कि हम इसके खिलाफ आंदोलन करेंगे और दिल्ली में जाएंगे, दिल्ली जाकर के हम आंदोलन करने वाले हैं। नीट परीक्षा के रिजल्ट को लेकर नेशनल टेस्ट एजेंसी के कार्य पद्धति पर सवालिया निशान लगाए जा रहे हैं। The qualifier के संस्थापक ने नेशनल टेस्ट एजेंसी से कहा, जहां कई सवाल पूछे हैं, वहीं नीट परीक्षा के रिजल्ट में धांधली का आरोप लगाते हुए कांग्रेस पार्टी ने आंदोलन की चेतावनी दे दी है। ये मामला पहले ही सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुका है। नीट परीक्षा 2024 में नेशनल टेस्ट एजेंसी के द्वारा भारी गलती करने के आरोप लगाए जा रहे हैं। पूर्णिया जिले के प्रतिष्ठित कोचिंग संस्थान the qualifier के संस्थापक आदित्य केजरीवाल ने शुक्रवार को नेशनल टेस्ट एजेंसी से कुछ सवाल पूछे हैं। केजरीवाल ने सवाल किया है कि सड़सठ बच्चों ने नीट एक परीक्षा 2024 में टॉप किया है। पिछले कुछ सालों में 720 में 720 अंक लाने वाले में कुछ छात्र ही रहे, लेकिन इस बार सड़सठ कैसे आए और 44 ऐसे छात्र हैं जो ग्रेस मार्क्स के आधार पर हैं। सवाल ये कि क्या ग्रेस मार्क्स के आधार पर नीट के टॉपर्स का चयन होगा? डॉक्टर आदित्य केजरीवाल ने कहा है कि हरियाणा के फरीदाबाद में एक ऐसा परीक्षा केंद्र है जहां सीरियल नंबर बासठ से सीरियल नंबर उनहत्तर तक आठ टॉपर हैं, जिसमें छह ऐसे हैं जिनको 720 में 720 अंक मिले हैं, दो ऐसे जिन्हें 219 में 218 अंक मिले हैं। ये अपने आप में हैरान करने वाला है मामला है कि आखिर ऐसा हो कैसे सकता है। बिहार प्रदेश युवा कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता जयवर्धन सिंह ने नीट के रिजल्ट पर हुए धांधली का आरोप लगाते हुए कई सवाल सरकार से किए हैं और सरकार को इस परीक्षा की जांच करवाने की मांग की है। जयवर्धन सिंह ने आरोप लगाते हुए कहा कि पहली बार सड़सठ छात्रों से ने 720 में से 720 अंक मतलब 100% अंक प्राप्त किया है। इनमें से आठ छात्र एक ही सेंटर के छात्र थे जो बड़े संदेह के दायरे में दिख रहे हैं। ऐसा पहली बार हुआ है कि इतनी बड़ी संख्या में छात्रों ने 100% अंक प्राप्त किया है। इसमें पहले चार छात्र ही कीर्तिमान बना पाए थे। 5 मई को नीट 2024 की परीक्षा हुई थी, जिसका परिणाम 14 जून को आना था, लेकिन ये परिणाम 10 दिन पहले 4 जून को ही निकाल दिए गए। जिस दिन लोकसभा चुनाव के नतीजे आ रहे थे, जिससे परीक्षा कराने वाली सरकारी एजेंसी एनटीए के ऊपर बहुत सारे सवाल उठाए जा रहे हैं। इम्तिहान के ठीक 24 दिन पहले 9 और 10 अप्रैल को एप्लीकेशन विंडो को खोल दिया गया। प्रदेश प्रवक्ता ने सवाल करते हुए ये भी पूछा कि ऐसा क्यों किया गया, कितने बच्चों ने तब फॉर्म भरा, उनमें से कितने और कौन से सेंटर के थे, उनमें से कितनों का सिलेक्शन हुआ, उनके रोल नंबर सार्वजनिक करने की अब मांग उठ रही है। पहले नीट पेपर लीक की खबर और अब रिजल्ट में गड़बड़ी से देश के लाखों युवाओं का भविष्य बर्बाद हो रहा है। सरकार इसका सवाल, इसका जवाब दे और इसकी जांच करवाए, अन्यथा हम सभी आंदोलन के लिए बाध्य होंगे। दरअसल इस साल नीट यूजी का जो रिजल्ट आया है उस पर सवाल उठाए जा रहे हैं। इस परीक्षा में सड़सठ छात्रों को 720 में 720 अंक प्राप्त हुए हैं। इससे परीक्षा लेने वाली एजेंसी या एनटीए, जिसका नाम है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, की कार्यशैली पर सवाल उठाए जा रहे हैं। पेपर लीक का आरोप लगाया जा रहा है। कांग्रेस ने इसे देश भर में मुद्दा बना लिया है। यह मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया। एनटीए के रवैये पर एक बड़ा सवाल और खड़ा हो गया कि हरियाणा के झज्जर में एक ही परीक्षा केंद्र से आठ आठ टॉपर निकल कर आए और जो आसपास बैठे हुए थे। कई छात्रों का ये भी कहना है कि उनके नंबर इतने कम नहीं आ सकते हैं। तो देखिए, देश में कोई भी सरकारी एग्जाम होता है या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो रहा है तो इस एग्जाम में या तो पेपर लीक, और अगर पेपर ठीक से हो भी गया तो उसका, उसके रिजल्ट में गड़बड़ी, ये बड़ी आम सी बात हो गई है। बिहार में तो ऐसा होता ही और अब देश भर में भी ये, ये खबर जो है ये आम सी हो गई है। अब देखिए, नीट का परीक्षा होता है, नीट परीक्षा में पहले पेपर लीक का मामला सामने आता है, एग्जाम जैसे तैसे कंप्लीट भी करा लिया जाता है, तो अब रिजल्ट में धांधली, एक साथ सड़सठ बच्चों को टॉप कर दिया जाता है। और इतना ही नहीं, सवाल ये उठता है कि हरियाणा में एक ऐसा केंद्र, एक ऐसा एग्जाम सेंटर जहां एक साथ आठ बच्चे टॉप हो जाते हैं, वो तमाम जो आठ बच्चे हैं वो एग्जाम हॉल में एक साथ अगल-बगल बैठे हुए पाए जाते हैं। सवाल तो बड़ा है, जवाब तो सरकार को देना ही होगा। सवाल उठ रहा है और अब कांग्रेस ने यह भी कह दिया है, चेतावनी दे दिया है कि अगर सरकार इस धांधली को का खुलासा नहीं करती है, सरकार अगर नेशनल टेस्ट एजेंसी यानी एनटीए पर जांच नहीं बिठाती है, तो हम बिहार में तो आंदोलन करेंगे ही, अब हम दिल्ली भी जाएंगे और दिल्ली में जाकर के आंदोलन करेंगे। तो देखिए, लोकसभा चुनाव अभी जस्ट खत्म ही हुआ है, अभी प्रधानमंत्री के पद का शपथ भी नरेंद्र मोदी ने नहीं, नहीं लिया, तब तक वहीं दूसरी तरफ इतने बड़े धांधली का आरोप लग गया और लगातार प्रदर्शन भी शुरू हो गया है। कांग्रेस की तरफ से भी विरोध जताना शुरू कर दिया गया। अब होगा क्या, जो कुछ भी अपडेट निकलकर सामने आएगा उसके साथ हम हाजिर होंगे। फिलहाल हमें दे इजाजत।